नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel first study point में। दोस्तों आज की इस वीडियो में देखेंगे सिंप्लीफिकेशन के मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन सभी एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं और टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, तो चलिए ऐसा बनाएं हम लोग देखते हैं कि ये ज़्यादा टाइम ना ले और कैसे एग्जाम में सॉल्व कर लें जल्दी से जल्दी। तो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या दिया गया है, नाइन सही eight by nine into nine है। तो यहाँ सबसे पहले यहाँ ये वाला नाइन कितना दिया गया है ये ध्यान देना है। तो वन नाइन दिया गया और इधर कितना नाइन दिया गया है, जितना नाइन दिया गया है जीरो लिख लेना है। और ये दोनों में अंतर कितने का, एक का, तो माइनस एक करेंगे और घटा लेंगे तो आंसर आ जाएगा नवासी। तो नवासी हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखना है। जिधर इतना नाइन, इधर कितना नाइन है तो वन नाइन है और इधर कितना नाइन है डबल नाइन, तो डबल जीरो लिख लेंगे। और अंतर कितना है यहाँ पे नाइन और फाइव में अंतर माइनस करेंगे, नाइन में फाइव घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस फोर, फोर करेंगे माइनस और सभी को घट इसमें घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा एट नाइन सिक्स हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या दिया गया है। यहाँ पे जितना नाइन है ये, ये वाला तो उतना नाइन यहाँ पे लिखना है और ये वाला नाइन इधर डबल जीरो, जितना नाइन है उतना जीरो लिखना है। और अंतर यहाँ पे कितने का है उसमें अंतर का लिख लेना है, तो माइनस सेवन यहाँ लिखना है अंतर और उसके बाद घटा लेना है, जो आंसर आ जाएगा वही होगा हमारा आंसर। तो नाइन एट नाइन थ्री हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर क्या दिया गया है। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। यहाँ देखिए, यहाँ नाइन कितना है डबल नाइन, तो डबल नाइन लिखना है। और इधर कितना नाइन है ट्रिपल नाइन, तो ट्रिपल नाइन लिख लेना है। और इधर अंतर कितने का है माइनस वन का, तो माइनस वन कर लेंगे तो घटा लेंगे nine eight nine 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 हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव क्या दिया गया है। यहाँ पे इधर वाला नाइन देखना है कितना दिया गया है, थ्री नाइन दिया गया है। उसके बाद यहाँ वाला नाइन देखना है कितना नाइन दिया गया है, ट्रिपल नाइन दिया गया है, तो ट्रिपल जीरो लिख लेना है, ट्रिपल जीरो। और माइनस यहाँ पे करेंगे, इसमें कितना आ जाएगा माइनस फोर, तो घटाने के बाद आंसर कितना आ जाएगा nine nine eight nine nine six हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या दिया गया है। ध्यान से देखना है, यहाँ जितना नाइन दिया गया वहाँ पे नाइन उतना लिख लेंगे और इधर वाला नाइन कितना दिया गया ट्रिपल नाइन, तो ट्रिपल जीरो लिखेंगे। और अंतर कितने का है यहाँ पे माइनस वन का है, तो माइनस वन घटा लेंगे, nine nine eight nine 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 हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन क्या दिया गया, यहाँ पे देखना है, यहाँ पे प्लस है तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। इधर वाला जितना नाइन दिया गया है तो वहाँ यहाँ सबसे पहले नाइन लिख लेंगे और यहाँ जितना नाइन दिया गया उतना जीरो लिख लेना है और प्लस है तो कुछ नहीं घटाना जोड़ना है, सेम आंसर आ जाएगा इतना ही। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट। यहाँ नाइन कितना गया है, वन नाइन दिया गया और यहाँ पे कितना नाइन है, ट्रिपल नाइन है तो ट्रिपल जीरो लिख लेंगे और प्लस है और अंतर यहाँ सेम है तो सेम आंसर यही हमारा आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन क्या दिया गया है, यहाँ पे नाइन कितना दिया गया है, यहाँ पे ध्यान से देखना है, डबल नाइन है तो डबल नाइन लिख लेना है, यहाँ वाला नाइन तो डबल नाइन लिख लिए। उसके बाद ये नाइन कितना दिया गया है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो फाइव जीरो लिख लेंगे, फाइव नाइन दिया गया है, यही हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं question number ten, very important question है, ध्यान से देखना है। क्या है, अंडर रूट में फाइव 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 है तो इसको बनाने के लिए क्या करना है, जब अंडर रूट में दिया गया रहे तो क्या करना है, आंसर सेम आ जाएगा पाँच। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये क्वेश्चन एलेवन नंबर है, तो ये क्वेश्चन आप लोग बनाए होंगे कि क्या ऐसे तोड़ना है इस प्रकार से, ये कितना आना चाहिए, थ्री अंतर वन का आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने के बाद ट्वेल्व, तो अंतर देखिए यहाँ वन का आ रहा है और यहाँ प्लस का चिन्ह है तो प्लस वाला हो जाएगा, तो आंसर आ जाएगा फोर। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर आगे है कितना, question number twelve, twelve minus twelve under root में है तो इसको कितना होगा, थ्री मल्टीप्लाई फोर और माइनस है तो छोटा वाला हो जाएगा, थ्री आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर आगे बीस है अंडर रूट में, तो इसको इस प्रकार से तोड़ना है कि अंतर वन आए तो फोर मल्टीप्लाई करें, फाइव करेंगे तो वन आ जाएगा अंतर, और प्लस का है तो बड़ा वाला आंसर आ जाएगा फाइव। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे माइनस का है तो उसी प्रकार तोड़ लेना है, फोर मल्टीप्लाई फाइव, इस प्रकार तोड़ना है कि अंतर सेम आए और मल्टीप्लाई करने के बाद ट्वेंटी आए, और माइनस यहाँ पे है तो छोटा वाला आंसर हो जाएगा फोर। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर आगे, root seven under root root seven सभी में और डॉट डॉट करके इन्फिनिटी तक, तो यहाँ जब तक ऐसा है क्वेश्चन तो सीधा आंसर आ जाएगा सेवन। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर अगला, अंडर रूट में थ्री थ्री है, यहाँ पे ध्यान से देखना है, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें देखना कितना दिया गया है, कितना अंक है, तो एक दो तीन चार पाँच, तो पाँच है तो सबसे पहले थ्री लिख लेंगे और यहाँ पे पाँच पर पावर टू करेंगे टू पर पावर पाँच करेंगे तो ये कितना आ जाएगा बत्तीस, तो नीचे लिख लेंगे बत्तीस और बत्तीस में एक घटा लेंगे कितना आ जाएगा इकतीस, तो तीन पर पावर इकतीस बटे बत्तीस आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर आगे, यहाँ पे रूट फाइव तीन है तो यहाँ सबसे पहले फाइव लिख लेना है और टू पर पावर थ्री करेंगे तो ये कितना आ जाएगा एट, तो यहाँ पे फाइव एट नीचे लिखेंगे और एक माइनस करेंगे तो कितना आ गया सेवन, तो यही हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर, अगला क्वेश्चन नंबर है plus root five plus root five dot dot करके है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पे जब प्लस में आए तो आप लोग फार्मूला लिख सकते हैं कि root under root four A plus one by two plus one, यहाँ प्लस है इसलिए प्लस होगा, तो इसका फार्मूला बिना रटे भी यहाँ से मल्टीप्लाई इसको कर सकते हैं। क्या फोर से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी, अंडर रूट वन करेंगे बाय टू करेंगे प्लस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा twenty one by two plus one, यही हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर, अगला क्वेश्चन नंबर है माइनस का, तो माइनस फाइव प्लस फाइव जो यहाँ पे शुरू में है उसके बाद minus under root five under root five उस प्रकार है, तो यहाँ भी वही करना है, मल्टीप्लाई फोर से करना है, तो कितना आ जाएगा under root twenty plus one और यहाँ माइनस है इसलिए यहाँ लास्ट में माइनस होगा अब बाय टू, तो कितना आ जाएगा अंडर रूट इक्कीस बाई टू माइनस वन, तो यही हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर, अगला क्वेश्चन नंबर क्या दिया गया है, अंडर रूट सेवन सभी डॉट डॉट करके और विषम संख्या जब भी इस प्रकार आए तो मल्टीप्लाई फोर से करना है, तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी एट प्लस वन और यहाँ पे प्लस है इसलिए यहाँ भी प्लस हो जाएगा और बाय टू, तो कितना आ जाएगा twenty nine by two plus one हमारा आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर, अगला क्वेश्चन नंबर है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या दिया गया, एक बार प्लस दिया गया और एक बार माइनस दिया गया। जब एक बार प्लस दिया गया है और एक बार माइनस दिया जा रहा है तब यहाँ पे क्या करना है, प्लस के जगह प्लस आएगा और यहाँ पे एक बार प्लस और एक बार माइनस आए तब माइनस थ्री करना है, वहाँ पे प्लस वन या प्लस माइनस वन किया जा रहा था, तो यहाँ पे क्या करना है मल्टीप्लाई फोर से करना है और माइनस थ्री करना है, तो मल्टीप्लाई फोर करेंगे कितना आ जाएगा ट्वेंटी और minus three by two plus one, इसको घटा लेंगे तो कितना आ जाएगा under root seven by two plus one हमारा आंसर आ जाएगा। तो नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है। क्वेश्चन नंबर अगला है अंडर रूट सेवन माइनस यहाँ पे है शुरुआत में तो, और एक बार फिर से प्लस फिर से माइनस, जब इस प्रकार रहे तो मल्टीप्लाई फोर से करना है और माइनस थ्री करना है, तो मल्टीप्लाई फोर करेंगे तो कितना आ जाएगा मल्टीप्लाई फोर करने के बाद कितना आ जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी एट और यहाँ पे कितना आ जाएगा माइनस थ्री और यहाँ माइनस है तो यहाँ भी माइनस हो जाएगा और बाई टू, तो ट्वेंटी एट में माइनस थ्री करेंगे कितना आ जाएगा twenty five, twenty five by two minus one और ट्वेंटी फाइव कितना अंडर रूट कितना फाइव का रूट हो जाता है और माइनस वन और इसको सॉल्व करेंगे कितना आ जाएगा थ्री बाई टू। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर, अगला क्वेश्चन नंबर क्या दिया गया, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से समझना है। तिरसठ है और यह टू है, फिर तिरसठ है, फिर टू है। तो जिस प्रकार हम लोग वहाँ से तोड़ रहे थे, जैसे ट्वेल्व वाला कितना तोड़ने के बाद अंतर एक का आना चाहिए, तो यहाँ अंतर दो का आना चाहिए और मल्टीप्लाई करने के बाद तिरसठ आना चाहिए। तो क्या करना होगा हम लोग को, नाइन मल्टीप्लाई सेवन करेंगे, तिरसठ आ गया और अंतर यहाँ पे देखिए टू का आ रहा है तो ये अंतर यहाँ आना चाहिए। तो ये हमारा जब प्लस वाला है तो प्लस वाला आंसर आ जाना चाहिए। क्या होगा प्लस वाला आंसर, सबसे बड़ा वाला आंसर क्या होगा नाइन। नेक्स्ट देखते हैं आगे क्वेश्चन नंबर, जब यहाँ माइनस वाला दिया गया है तो सेम तोड़ना है, कितना नाइन मल्टीप्लाई सेवन और तोड़ने के बाद माइनस दो का आना चाहिए या यहाँ दो का अंतर आना चाहिए, तो यहाँ दो का अंतर है और यहाँ पे छोटा वाला आंसर आ जाएगा कितना सेवन। नेक्स्ट देखते हैं आगे क्वेश्चन, रूट पैंतीस प्लस टू यहाँ पे है तो ये ये तोड़ने के बाद कितना आना चाहिए पैंतीस आना चाहिए मल्टीप्लाई करने के बाद और अंतर दो का आना चाहिए, तो दो का अंतर आ रहा है तो इसमें बड़ा वाला आंसर आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर इसमें बड़ा वाला आंसर कौन सा है सेवन। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।